हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं बनाने वाली हूँ समा के चावल की रेसिपी, जो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। तो देखिए, मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा ली है और इसमें मैं डाल रही हूँ देसी घी। तो मैंने दो चम्मच देसी घी इसमें ऐड कर दिया है। अब मैं इसे मेल्ट होने दूँगी। ये रेसिपी मैं व्रत में खाने के लिए बना रही हूँ, इसीलिए देसी घी में बना रही हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं देसी घी मेल्ट हो गया है। तो मैंने बारीक बारीक जो है ड्राई फ्रूट कट कर लिया था, तो ये मैंने थोड़ा सा बादाम ऐड कर दिया है। अब इसमें मैंने थोड़े से किशमिश ऐड कर दिया है और थोड़े से मैंने बारीक कट कर दिए थे छुहारे, वो भी ऐड कर दिया है। आप इसकी जगह पर काजू, पिस्ता जो भी आप ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं। इसको रोस्ट कर लेना है, दो से तीन मिनट लगेंगे रोस्ट करने में। तो देखिए रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल लूँगी क्योंकि हमें इसे बाद में जो है कि ऐड करना है। तो ये देखिए मैंने निकाल लिया है। अब इसी घी में मैं डालूँगी समा के चावल, क्योंकि घी जो है कि इतना काफ़ी है। अगर आप चाहें तो एक चम्मच और डाल सकते हैं। इसको बराबर चलाते हुए रोस्ट करना है, क्योंकि अगर इसे हम छोड़ देंगे तो नीचे से जल जाएगा। और इसको अपने मन मुताबिक रोस्ट करना है, तो आपको जैसा पसंद हो उस हिसाब से आप रोस्ट करिएगा, क्योंकि कोई कोई बहुत ज़्यादा रोस्ट जो है उनको पसंद आता है लोगों को, और कोई हल्का। तो मैं जो है ज़्यादा रोस्ट नहीं करती हूँ, मगर फिर भी मुझे तीन मिनट लग गए इसे रोस्ट करने में। तो ये हो गया है रोस्ट। तो इसको मैं क्या करूँगी कि अब मैं इसमें और भी चीज़ें जो है ऐड करूँ। मैंने एक कप समा के चावल लिए थे, तो उसके हिसाब से दो कप जो है इसमें मिल्क जाएगा। तो एक कप मैंने मिल्क डाल दिया है, दूसरा कप भी मैं डाल दे रही हूँ, क्योंकि जितना हम समा का चावल यूज करते हैं उसका दुगुना जो है इसमें मिल्क यूज होता है। तो इसको देखिए मैंने डाल दिया है और इसे कवर कर दूँगी और इसको लो फ्लेम पे पंद्रह से बीस मिनट छोड़ दूँगी। तो ये बहुत अच्छे से जो है बन जाएगा। इसको बीच बीच में चलाते रहना है कि नीचे पकड़ ना ले। तो देखिए अभी सात मिनट हो गए थे और मैंने इसको अभी देखा तो अभी इसे और रखना है, क्योंकि अभी ये अच्छे से हुआ नहीं है। तो फिर से मैंने इसको देखिए देख लिया तो ये हो चुका है। आप देख सकते हैं समा के चावल के दाने कितने खिले खिले दिख रहे हैं। और ये इसमें मैं डालूँगी गुड़। आप इसकी जगह चाहें तो चीनी भी डाल सकते हैं, मगर जो गुड़ का टेस्ट जो होता है बहुत ही अच्छा आता है। तो इसमें मैं तो यही कहूँगी कि आप लोग गुड़ डालिएगा, क्योंकि गुड़ डालने से इसका जो टेस्ट आता है मैं बता नहीं सकती। एक बार आप ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा, फिर बार बार आप बनाएंगे। अब मैं इसे कवर करके रख दूँगी। इसको रखने के बाद दो मिनट से तीन मिनट छोड़ दूँगी कि अच्छे से जो गुड़ मेल्ट हो जाए। तो देखिए मेल्ट हो जाएगा और मेल्ट होने के बाद मैं इसमें और सारी चीज़ें जो है ऐड करूँगी। तो अब देखिए हो चुका है। अब मैं गैस जो है अभी बंद नहीं करूँगी और इसमें मैंने ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं जो मैंने रोस्ट किए हुए थे।
इसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी आती है और ये सामने से जो है इसका कलर बहुत अच्छा आया था, मगर पता नहीं क्यों लाइट की वजह से क्या एकदम इसमें जो है वाइट वाइट दिख रहा है। और आप देख सकते हैं बर्तन एकदम छोड़ दिया है अच्छे से, तो इसका मतलब ये हो चुका है। अब मैं गैस ऑफ़ करके इसे कवर कर दी हूँ। और देखिए इसको तीन चार मिनट बाद फिर मैंने इसे जो है कि देखा तो बहुत ही अच्छा मतलब ये हो चुका था, अभी पूरा ठंडा नहीं हुआ था। तो इसमें मैं थोड़ा सा किशमिश ऐड कर दिया और एक चम्मच देसी घी ऐड कर दिया, क्योंकि आप देख सकते हैं कि अभी भाप निकल रहा है, अभी ये ठंडा नहीं हुआ है। अब मैं गर्मा गर्म इसे सर्व करूँगी। तो एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। और अगर आप कोई फास्ट रखते हैं जिसमें समा के चावल आप खा सकते हैं तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.